यहां की स्थिति काफी अच्छी नहीं थी और उसका कारण भी था कि अध्यापक एक थेके वाले हाँ वह भी रिटायर होने की स्थिति में रिटायर होने वाले थे जिसके कारण छात्र संख्या नहीं थी फिर मैं आकर के यहां काफी प्रयास किया और उस प्रयास का नतीजा र और कई बच्चों का नाम लिखा भी दिए हमारे बच्चों को कॉंपूटर शिक्षा भी दी जाती है टीवी डीवीडी प्लेयर के माधम से भी सिख्छा दी जाती है, बच्चों को प्रेक्टिकल भर्क भी कराए जाता है, अच्छी-च्छी मॉडल भी बनवाए जाता है बच्छों से, और ड्राम, लेजियों, डंबल हर चीज की सिख्छा दी जाती है बच्छों को, ताकि सबस्केट बाल है सारे खेल बच्चों को खिडाए लाता है जब से हरे राम पटेल जी आए है तब से स्कूल की विवस्था बहुत अच्छी हो गई अपने पास से पैसा लगा के पूरा स्कूल मेंटेन करा हैं बच्चों क साभून देते हैं कपड़ा सिलाए हैं दवा कराते हैं घड़ी बाते हैं अपने पास से दूध है फ़ल है सब अपनी जेव से पिलाते हैं पैसा लगा लगाए लगा कितिना बच्ची आते होंगे इस सम सब्सक्राइब करें अभी तक केवल 25,000 रुपया आया था लेकिन हम लोगों ने मैं पती-पत्नी दोनों लोग यहीं विद्याले में कारे रहा थे हम लोग हर महीने 4,000 रुपया बच्चों और विद्याले के नाम पे निकाल देते हैं बेटल से और उस पैसे को यूज करते है इस विद्याले में विद्याला का पंक्ख औरब नहीं था गुर्मेंट की तरफ से नहीं आया है हम लोगों विद्याले में लोग अया वायर्िंग की तरफ से हुआ Chief लिब तो यह सारी पर्वास्था हम लोग करते हैं और बच्चों के लिए ओछा सफ्छा जैसे बच्चों को हें जाते दिया गया है बच्चे वनेश्डे के अößzess तर्डे को हाउस्डेस में आते हैं बच्चों को बेरट टच गूपcribe टच के होता और बच्चों को ग्रिश्मा वकास में भी स्वैम इस्टेंड करने के लिए सिलाई कढ़ाई की कंप्यूटर के भी सिख्छा अलग से दी जाती है जिससे वह आगे चल करके समाज का जिम्मेदार नागरीप बन सके है झाल